हेलो फ्रेंड्स, I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं गीता आप लोगों का स्वागत करती हूँ मेरा चैनल Bagicha khwahishonka में। तो आज मैं फिर हिबिस्कस का कटिंग लेके आ गई हूँ। देखिए हिबिस्कस का ब्रांचेस जो है उसके साइड साइड में थोड़े कट कर लेना है, किनारे किनारे से, जहाँ पर मिट्टी में जाएगा, क्योंकि वहीं से रूट निकलेंगे। तो बहुत सारे cuttings एक ही डब्बे में लगाऊँगी मैं, क्योंकि मैं बड़े बड़ा सा दो ब्रांच का वो air leayering की थी तो बहुत सारे ब्रांचेस उसके निकले थे, तो मैं फेंकूँगी नहीं, तो ना फेंक के मैं उसको एक तो डब्बे एक डब्बे में लगा के रख ले रही हूँ। और पत्ते तोड़ी नहीं हूँ ज़्यादा, दो एक पत्ते करके तोड़ी हूँ। तो ऐसे करके अगर आप डब्बे में ग्रो करना चाहते हैं तो नीचे थोड़े थोड़े कट लगा ले जहाँ पर मिट्टी में जाएंगे, और ऊपर पत्ते थोड़े थोड़े हटा दे। तो मैं ऐसे करके लगा के इसमें रख दे रही हूँ। बहुत सारे पत्ते निकले थे तो इसको रख दूँगी जहाँ पे थोड़ी सी धूप आती हो और छाँव रहती हो, वहीं पर रख दूँगी। उसके बाद एक महीना बाद निकालूँगी। तो देखिए एक महीना दस दिन बाद मैं निकाली हूँ इसको। तो जो पत्ते थे पहले का वो भी है और नए पत्ते भी निकले हैं और सारे में फूल खिल रहे हैं। रोज़ दो तीन चार करके फूल भी निकल रहे हैं इसमें से, cuttings में से ही। तो बहुत सारे रूट हुए हैं। तो मैं दिखा रही हूँ, लेकिन दिखेगी नहीं, ऐसे दिख नहीं रही है, खोल के ही दिखाना पड़ेगा। तो मैं बहुत बड़े ब्रांच का air leayering की थी जो, उसी में से जो cuttings करके छोटे छोटे ब्रांच निकले थे, तो मैं उनको फेंकी नहीं, एक डब्बे में करके लगा दी। तो इतने सारे cuttings में सारे रूट हो गए हैं, वही आप लोगों को दिखाऊंगी, अभी निकाल के दिखा रही हूँ। तो आप लोग कभी air leayering करें तो जो ब्रांच का छटाई करे, निकालना हो, फेंकना हो, उसको ना फेंक के ऐसे करके एक डब्बे में लगा के रख देंगे तो उसमें से भी प्लांट बन जाएंगे। एक महीना दस दिन पंद्रह दिन हुए होंगे या बारह दिन हुए होंगे, तो इतने अच्छे रूट हुए हैं। तो इसमें मैं थोड़ी सी साफ फंगिसाइड ली हूँ। साफ फंगिसाइड में इसको थोड़ी देर भिगाऊंगी या इसको, इसके जो रूट है वो धो लूँगी, यही पानी मैं बाद में इसमें डाल दूँगी। तो आप लोग देख पा रहे होंगे जो ब्रांच हम लोग फेंक देते हैं air leayering करके, वो फेंकने वाले ब्रांच में इतने अच्छे रूट हुए हैं। क्योंकि कोई भी air leayering करते हैं तो बाद में डाल उसका जो ब्रांच होता है काट कूट के थोड़ा फेंकते ही हैं। वैसे मैं भी काटती हूँ लेकिन फेंकती नहीं हूँ कभी भी। तो सारे में रूट आ गए हैं, तो एक दो आप लोगों को लगा के दिखा दे रही हूँ। जो प्लेन मिट्टी होती है उसमें थोड़ी सी हल्की सी गोबर की खाद है मेरी, पहले का जो पुरानी मिट्टी थी इसमें रखी हूँ प्लास्टिक में, तो उसमें हल्की सी गोबर की खाद है, तो उसमें मैं साफ फंगिसाइड थोड़ी सी मिला ली हूँ और साफ फंगिसाइड से इसका रूट भी धो ली हूँ। तो वैसे करके वही मिट्टी डाल के थोड़ी थोड़ी करके देखिए एक एक में कितने रूट आए हैं।
ये ग्लास में जो बॉटल में लगा रही हूँ, इसमें भी बहुत सारे रूट आए हैं। तो वही गोबर की मिट्टी है, गोबर है थोड़ी सी और मिट्टी है बस, और कुछ नहीं है। थोड़ी सा, थोड़ी सी साफ फंगिसाइड मिलाई हूँ, ऐसे ही करके लगा के रख दूँगी। तो इसमें अच्छे से और जड़ पकड़ लेंगे और थोड़े बड़े होंगे तो तब पट में लगाऊँगी। और कोई कोई मांगे हैं उन लोगों को दूँगी भी। देखिए सात सात या आठ होंगे, सात आठ जगह मैंने इनको लगाए हैं। देखिए डिवाइड करके कितने सारे हो गए हैं। तो और थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल देती हूँ। तो आप लोग कभी अगर हिबिस्कस का प्लांट प्रूनिंग करें तो जो cuttings निकले वो सब फेंके नहीं, कोई भी डब्बे में आप लोग एक जगह इकट्ठा करके लगा दे तो ऐसे कितने अच्छे से उसमें से रूट निकलेंगे। ये वही पानी है जो मैं फंगिसाइड मिला के रखी हूँ। तो डब्बे में रख देंगे तो रूट निकल आएंगे, तो आप लोग ऐसे लगा के या तो किसी को अगर दे देंगे ऐसे रूट से, तभी उन लोग जिनको देंगे वो भी खुश होंगे और उनके घर भी फूल खिलेंगे, आप लोगों के घर भी फूल खिलेंगे। तो प्रूनिंग करने से आप लोग फेंके नहीं ब्रांच, ऐसे ही कंटेनर में लगा के कोई डब्बे में लगा के रख दे। तो बाय फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye, thank you.